Hello students, welcome to Learn N Prep. मैं प्रियंका आपकी हिंदी टीचर। आज हम पढ़ने वाले हैं हमारा अपठित गद्यांश। अपठित गद्यांश क्या होता है, सबसे पहले तो आप ये समझिए, ठीक है। अपठित गद्यांश वो होता है ऐसा गद्यांश जो आपने पहले ना पढ़ा हो, ठीक है। तो गद्यांश का मतलब क्या होता है, कहानी हो गया, ठीक है, कोई गद्य हो गया, तो ये हमारा गद्यांश कहलाते हैं। तो अपठित का मतलब क्या हो गया, अपठित का अर्थ क्या होता है, जो आपने पहले नहीं पढ़ा हो, ठीक है, या जिसे पढ़ा ना गया हो पहले। तो यहाँ पर अपठित गद्यांश क्या हो गया कि ऐसी गद्यांश जो आपने पहले नहीं पढ़ा हो। तो पेपर में क्या होता है, आपको अपठित गद्यांश दे दिया जाता है, मतलब गद्यांश का एक पैराग्राफ दे दिया जाता है। पैराग्राफ आपको ऐसा पैराग्राफ दिया जाता है जो आपने पहले नहीं पढ़ा होता है। तो आज हम जो है वही पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं आपको क्या बताने वाली हूँ कि कैसे हम इन गद्यांश, क्या होता है, गद्यांश का जो है पैराग्राफ दे दिया जाता है और उसके बाद आपको उसी से संबंधित नीचे प्रश्न दे दिए जाते हैं और आपको उसका उत्तर लिखना होता है। ये होता तो बहुत ज्यादा आसान है, लेकिन कितने मार्क्स का होता है ये पेपर में, तीन से चार नंबर का, पांच नंबर का, इतने मार्क्स का जो है ये हमारा क्वेश्चन आता है, ठीक है। इतने नंबर का जो है ये हमारा प्रश्न जो है वो आता है। तो इसलिए आपको पता होना चाहिए, आपको मेथड पता होना चाहिए कि आखिर आपको यहाँ उत्तर देना कैसे है, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या, मैं आपको सिर्फ डेमो दे रही हूँ, मैं आपको सिर्फ एक उदाहरण दे रही हूँ, जरूरी थोड़ी है कि आपके एग्जाम में यही आ जाए, लेकिन अगर हम यहाँ पर उदाहरण पढ़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आखिर आपको जो है इसे हल कैसे करना है, सॉल्व कैसे करना है। तो देखिए, अपठित का शाब्दिक अर्थ है जो कभी पढ़ा नहीं गया, ठीक है। तो शाब्दिक अर्थ क्या होता है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जिसे आपने पहले ना पढ़ा हो, या हम बोल सकते हैं जो कभी पढ़ा नहीं गया हो, जो पाठ्यक्रम से जुड़ा नहीं है और जो अचानक ही हमें पढ़ने के लिए दिया गया हो, कि जो हमारे पाठ्यक्रम से जुड़ा नहीं होता है, ठीक है, मतलब हमारे पाठ्यक्रम से बाहर का आता है, तो ये पढ़ने में समझने में आसान होता है, लेकिन बस हमारे पाठ्यक्रम से ये जुड़ा नहीं होता है। अपठित गद्यांश में अपठित गद्यांश में गद्यांश से संबंधित विभिन्न प्रश्नों के उत्तर देने के लिए कहा जाता है। इस प्रकार इस विषय में यह अपेक्षा की जाती है कि पाठक दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर उससे संबंधित प्रश्नों के उत्तर उसी अनुच्छेद के आधार पर संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत करे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, जो एग्जामिनर होता है, ठीक है, जो भी आपको देता है ये करने के लिए, वो आपसे क्या अपेक्षा करता है कि आप जो है इस गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ के इसके प्रश्नों का उत्तर किसमें दीजिए, संक्षेप में, मतलब छोटे रूप में इसके प्रश्नों का आप उत्तर दीजिए। प्रश्नों के उत्तर पाठक को स्वयं अपनी भाषा शैली में देने होते हैं, और जो प्रश्नों के उत्तर होते हैं वो पाठक को स्वयं अपनी भाषा शैली में देने होते हैं, मतलब अपने अपनी भाषा के अनुसार इसे बनाकर लिखना होता है, ठीक है। देखिए, अपठित गद्यांश के द्वारा पाठक की व्यक्तिगत योग्यता तथा अभिव्यक्ति क्षमता का पता लगाया जाता है। तो अपठित गद्यांश के द्वारा क्या करते हैं, जो पाठक होता है, ठीक है, पाठक की व्यक्तिगत योग्यता क्या है, उसकी अभिव्यक्ति कैसी है, इसका यहाँ पर पता लगाया जाता है। अपठित का कोई विशेष क्षेत्र नहीं होता है। कला, विज्ञान, राजनीति, साहित्य या अर्थशास्त्र किसी भी विषय पर गद्यांश हो सकता है, कि कला का विषय हो, विज्ञान का विषय हो, राजनीति का विषय हो, साहित्य का विषय हो, या फिर अर्थशास्त्र का विषय हो, तो किसी भी विषय पर जो है हम यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या हो सकता है, आपको गद्यांश दे दिया जाता है और आपको उन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं।
ऐसे विषयों के निरंतर अभ्यास और प्रश्नों के उत्तर देने से हमारा जो मानसिक स्तर है वो क्या होता है, मानसिक स्तर जो है वो हमारा उन्नत होता है और अभी और हमारी अभिव्यक्ति क्षमता में प्रौढ़ता आती है। और क्या होता है, हमारी जो अभिव्यक्ति क्षमता है, ठीक है, अभिव्यक्ति जो क्षमता है उसमें क्या होता है, उसमें प्रौढ़ता आती है, ठीक है, समझ गए आप क्या होता है, अभिव्यक्ति क्षमता में प्रौढ़ता आती है। आगे देखिए अगला है हमारी विधि एवं विशेषताएं, कि अब आता है हमारी कि विधि और विशेषताएं क्या होती हैं। तो देखिए सबसे पहले तो क्या होता है, हमने क्या करा, हमने यहाँ पर जो शाब्दिक अर्थ है वो पढ़ लिया, अपठित गद्यांश क्या होता है वो पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे कि हमारी विधि और विशेषताएं क्या है। तो प्रस्तुत अवतरण को मन ही मन एक दो बार पढ़ना चाहिए कि अवतरण जो है मतलब यहाँ पर जो आपको गद्यांश दिया जाता है उसको आपको मन ही मन में एक या दो बार पढ़ना चाहिए, ठीक है। अनुच्छेद को पुनः पढ़ते समय विशिष्ट स्थलों को रेखांकित करना चाहिए और अनुच्छेद को दोबारा पढ़ते समय आपको क्या करना चाहिए, विशिष्ट स्थल जो होते हैं उसको आपको रेखांकित करना चाहिए, ठीक है, कि ये विशिष्ट जो है ये स्थल है। अपठित के उत्तर देते समय भाषा एकदम सरल होनी चाहिए, व्यवहारिक होनी चाहिए और सहज होनी चाहिए। कि जब भी आप इसके उत्तर दे तो आपकी भाषा कैसी होनी चाहिए, सरल होनी चाहिए, ठीक है, व्यवहारिक होनी चाहिए और बिल्कुल सहज जो है आपकी भाषा होनी चाहिए। बनावटी या लच्छेदार भाषा का प्रयोग करना एकदम अनुचित होता है कि आपको बनावटी या लच्छेदार जो भाषा है उसका प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ठीक है। अपठित से संबंधित अपठित से संबंधित किसी भी प्रश्न का उत्तर लिखते समय कम से कम शब्दों में अपनी बात कहने का प्रयास करना चाहिए कि जब आप इसका उत्तर लिखे तो आपको ये प्रयास करना है कि आप जो है वो कम से कम, कम से कम शब्दों में अपने उत्तर दीजिए। मान लीजिए आपसे प्रश्न पूछा गया है और आपने इतना लंबा चौड़ा आंसर दे दिया तो ये आपको नहीं करना है, ठीक है। आपको कम से कम जो है, कम से कम आपको शब्दों में अपने उत्तर देने हैं। शीर्षक देते समय संक्षिप्तता का विशेष ध्यान रखना चाहिए कि जब आप शीर्षक देते हैं, ठीक है, तो आपको विशेषता का, ठीक है, विशेष ध्यान रखना चाहिए। संक्षिप्तता का मतलब जब आप शीर्षक देते हो तो संक्षिप्तता की जो संक्षिप्तता है मतलब जो छोटापन है उसका ध्यान रखना चाहिए कि आपको क्या करना है, इसे छोटे से छोटे, जितने छोटे में आप इसका शीर्षक बता सकते हैं आपको वो करना है। अब देखिए निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपको लिखने हैं कि यहाँ पर क्या करना है, आपको इन गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़ना है, इस गद्यांश को जो है वो आपको ध्यानपूर्वक पढ़ के इसका उत्तर देना है। तो अब ध्यानपूर्वक पढ़िए। सबसे पहले हम पढ़ते देखो, गंगा भारत की एक अत्यंत पवित्र नदी है जिसका जल काफी दिनों तक रखने के बावजूद अशुद्ध नहीं होता, जबकि साधारण जल कुछ ही दिनों में सड़ जाता है। तो गंगा जो है, गंगा क्या है, भारत की सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा पवित्र नदी है, ठीक है। सबसे ज्यादा जो पवित्र नदी है वो क्या है, वह गंगा है, जिसका जो जल है काफी दिनों तक रखने के बावजूद क्या होता है, अगर आप इसका जल जो है काफी दिनों तक रख देंगे तो भी जो ये जल है ये अशुद्ध नहीं होता है। लेकिन अगर आपको साधारण जल को रख देंगे, मतलब कुछ साधारण जल को अगर आप रख देते हैं तो आप देखेंगे कि उसमें बदबू आने लग जाती है, ठीक है। अगर आप जल है उसको रख देंगे तो उसमें कीड़े पड़ जाते हैं, देखते हो ना पानी में कीड़े पड़ जाते हैं या आप उसको खोलोगे तो उसमें बदबू आने लग जाती है। लेकिन गंगा में ऐसा बिल्कुल नहीं होता, गंगा का जो जल है उसके साथ ऐसा नहीं होता है। गंगा का उद्गम स्थल गंगोत्री या गोमुख है। उद्गम मतलब कि जहाँ से गंगा प्रकट होती है, जहाँ से गंगा का जन्म हुआ है, तो उसका जो उद्गम स्थल है वो गंगोत्री या गोमुख है। गोमुख से भागीरथी नदी निकलती है और देवप्रयाग नामक स्थान पर अलकनंदा नदी से मिलकर आगे गंगा के रूप में प्रभावित होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो भागीरथी के देवप्रयाग तक आते आते इसमें कुछ चट्टानें घुल जाती है, जिससे इसके जल में ऐसी क्षमता पैदा हो जाती है जो पानी को सड़ने नहीं देती है। कि भागीरथी से जब गंगा जो है, भागीरथी से जब देवप्रयाग तक आती है तो यहाँ आते आते कुछ ऐसी चट्टानें मिक्स हो जाती है जो गंगा नदी के अंदर की ये जो है यह जल को सड़ने नहीं देती है, ठीक है। हर नदी के जल में कुछ खास तरह के पदार्थ खुले होते हैं कि हर नदी के जल में क्या होता है, कुछ ना कुछ खास तरीके के जो पदार्थ है वह घुले हुए होते हैं जो उसके विशिष्ट जैविक संरचना के लिए उत्तरदायी होते हैं। जो क्या होते हैं, उसके विशिष्ट जो जैविक संरचना है उसके लिए उत्तरदायी भी होते हैं। ये घुले हुए पदार्थ पानी में कुछ खास तरह के बैक्टीरिया को पनपने देते हैं, जो कुछ पनपने देते हैं तो कुछ को नहीं, ठीक है। तो ये जो पदार्थ होते हैं क्या करते हैं कि कुछ बैक्टीरिया को तो ये क्या करने देते हैं, पानी में पैदा होने देते हैं और कुछ को नहीं। तो कुछ जो नहीं पैदा होने देते उन बैक्टीरिया की वजह से क्या होता है, इनमें बदबू नहीं आती है। कुछ खास तरह के बैक्टीरिया ही पानी की सड़न के लिए उत्तरदायी होते हैं, तो कुछ पानी में सड़न पैदा करने वाले कीटाणुओं को रोकने में सहायक होते हैं। तो कुछ बैक्टीरिया क्या होते हैं कि कुछ बैक्टीरिया तो पानी में बदबू पैदा करते हैं, सड़न पैदा करते हैं, कुछ बैक्टीरिया क्या करते हैं कि पानी में जो बदबू आती है, सड़न जो पैदा होती है, उसको पैदा नहीं होने देते हैं। वैवाहिक देखो वैज्ञानिक शोधों से पता चलता है कि गंगा के पानी में भी ऐसे बैक्टीरिया है जो गंगा के पानी में सड़न पैदा करने वाले कीटाणुओं को पनपने ही नहीं देते। इसलिए गंगा का पानी जो है काफी लंबे समय तक खराब नहीं होता है और पवित्र माना जाता है। इसी वजह से जो गंगा का पानी है उसे क्या माना जाता है, उसे पवित्र माना जाता है। हमारा मन भी गंगा की तरह, गंगा के पानी की तरह ही होना चाहिए, तभी वह निर्मल माना जाता है। कि जिस तरीके से जो गंगा होती है बिल्कुल साफ होती है, स्वच्छ होती है, मतलब क्या होता है कि वो सड़ती नहीं है, तो हमारे मन को भी हमें इतना ही पवित्र रखना चाहिए, तभी क्या माना जाता है, तभी जो है वो निर्मल माना जाता है। निर्मल क्या होता है कि जिसके मन में मैल ना हो, ठीक है। तो हमारे मन को भी हमें गंगा की तरह ही बनाना चाहिए। जिस प्रकार पानी को सड़ने से रोकने के लिए उसमें उपयोगी बैक्टीरिया की उपस्थिति अनिवार्य है, उसी प्रकार मन में विचारों के प्रदूषण को रोकने के लिए सकारात्मक विचारों के निरंतर प्रभाव की भी आवश्यकता है। कि जिस तरीके से पानी को अगर आप सड़ने नहीं देना चाहते तो उसमें कुछ बैक्टीरिया होना जरूरी है, उसी तरीके से हमारे मन के अंदर भी क्या होना चाहिए, हमें हमेशा सकारात्मक सोचना चाहिए, ठीक है। उससे क्या होता है, उससे हमारा मन जो है वह भी निर्मल रहता है। हम अपने मन को सकारात्मक विचार रूपी बैक्टीरिया द्वारा आपलवावित करते ही गलत विचारों को प्रविष्ट होने से रोक सकते हैं। जब भी कोई नकारात्मक विचार उत्पन्न हो, सकारात्मक विचार द्वारा उसे समाप्त कर दिया जाता है। कि जब भी आपके दिमाग में क्या हो, जब भी आपके दिमाग में कोई नकारात्मक विचार आता है तो आप सकारात्मक सोच के क्या करें, उसे नकारात्मक जो विचार है उसे नष्ट कर दें। अब देखो इससे संबंधित हमें यहाँ पर क्या करा, यहाँ पे हमने गद्यांश पढ़ा। अब ये जो गद्यांश है कितना आसान था, आपको पढ़ते ही समझ में आ गया होगा। और अगर किसी बच्चे को नहीं समझ में आता है तो वो क्या करे, अगर मतलब मान लो यहाँ पर तो मैंने क्या करा, मैंने आपको समझा दिया तो ये आपको अच्छे से समझ में आ गया, लेकिन अगर एग्जाम में कोई ऐसा गद्यांश आ जाता है जो आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप क्या करें, उसे एक से दो बार रिपीट कीजिए। एक से दो बार अगर आप उसे रिपीट करेंगे तो फॉर श्योर मतलब हंड्रेड परसेंट जो है आपको वो समझ में आ जाएगा, ठीक है। क्योंकि गद्यांश क्या है, आपके अपनी भाषा में है, कुछ अलग तो आपको दिया नहीं जा रहा है, तो इसलिए जो है गद्यांश आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब देखिए गंगा के जल और साधारण पानी में क्या अंतर है, तो यहाँ पे प्रश्न पूछा गया है कि गंगा का जो जल है और जो साधारण पानी है उसमें क्या अंतर है। तो यहाँ देखिए कि गंगा का जल जो है वो पवित्र माना जाता है। उत्तर कैसे देंगे हम, क्या देखा था हमने जब हमने गद्यांश पढ़ा तो हमने क्या देखा कि गंगा के जल को जो है वो पवित्र माना जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम अपने शब्दों में लिखेंगे कि गंगा का जल पवित्र माना जाता है, ये काफी दिनों तक रखने के बाद भी अशुद्ध नहीं होता है, है ना। इसके विपरीत साधारण जल कुछ ही दिनों में खराब हो जाता है। तो देखो यहाँ पे गंगा के जल में और साधारण पानी में क्या अंतर है कि गंगा का जल जो है वो पवित्र माना जाता है, है ना, ये काफी दिनों तक रखने के बावजूद भी खराब नहीं होता है। लेकिन इसके उल्टा अगर आप साधारण जल रखते हैं तो वो कुछ ही दिनों में जो है वह खराब हो जाता है, हो जाता है ना खराब। अगला देखिए, गंगा के उद्गम स्थल को किस नाम से जाना जाता है, इस नदी को गंगा कैसे मिलता है, इस नदी को गंगा नाम कैसे मिलता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कि गंगा के उद्गम स्थल को गंगोत्री या गोमुख के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है, गंगोत्री या गोमुख के नाम से। मैंने अभी आपको बताया था कि गंगा जहाँ उद्गम होती है, मतलब गंगा जहाँ से निकलती है उसे क्या बोलते हैं, उस स्थान को क्या बोलते हैं, गंगोत्री बोलते हैं या गोमुख बोलते हैं, ठीक है। तो गंगा के उद्गम स्थल को गंगोत्री या गोमुख के नाम से जाना जाता है। वहां यह भागीरथी नाम से निकलती है, वहां किस नाम से निकलती है, भागीरथी नाम से निकलती है, ठीक है। देवप्रयाग में यह अलकनंदा से मिलती है, तब इसे गंगा नाम मिलता है। कि कब क्या होता है, जब ये देवप्रयाग में अलकनंदा से मिलती है तब इसका नाम क्या हो जाता है, नाम इसका बदल के गंगा हो जाता है। अगला प्रश्न है जो आपसे पूछा गया है कि भागीरथी से देवप्रयाग तक का सफर गंगा के लिए किस तरह लाभदायी सिद्ध होता है। कि जब गंगा जो है वो भागीरथी से कहाँ तक, देवप्रयाग का जो सफर करती है, कि वहां से निकलती हुई बहती हुई जब ये देवप्रयाग तक जाती है तो यह गंगा नदी के लिए किस प्रकार लाभ क्या है, लाभदायी है, ठीक है। तो भागीरथी से देवप्रयाग तक गंगा जो है विभिन्न पहाड़ों के बीच बहती है। किसके बीच बहती है, विभिन्न पहाड़ों के बीच। अब पहाड़ों से उतरती है तो विभिन्न पहाड़ों के बीच जो है वो बहती हुई निकलती है, जिससे इसमें कुछ चट्टानें घुल जाती है। और इससे क्या होता है कि जो अलग अलग चट्टानें हैं वो उसके अंदर घुल जाया करती है। इससे गंगा का जो जल है दीर्घ काल तक सड़ने से बचा जा सकता है, ठीक है। इससे गंगा का जल जो है क्या होता है, दीर्घकालीन तक, मतलब लंबे समय तक जो है ये सड़ता नहीं है। इस तरह यह सफर गंगा के लिए लाभदायी सिद्ध होता है। किस तरीके से क्या होता है, ये जो सफर है ये गंगा के लिए क्या होता है, लाभदायी सिद्ध होता है। अगला जो प्रश्न है वो देखिए कि बैक्टीरिया ही पानी में सड़न पैदा करते हैं और बैक्टीरिया ही पानी की सड़न रोकते हैं, कैसे स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो देखो कुछ खास किस्म के बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो क्या करते हैं, जो पानी में सड़न पैदा करते हैं, और कुछ बैक्टीरिया इन बैक्टीरिया को रोकने का काम करते हैं। कि कुछ खास तरीके के बैक्टीरिया क्या करते हैं, पानी में सड़न पैदा करते हैं, और कुछ बैक्टीरिया क्या करते हैं, पानी में सड़न होने से रोकते हैं। गंगा के पानी में सड़न रोकने वाले बैक्टीरिया इनको पनपने से रोककर पानी सड़ने से बचाते हैं। कि गंगा के पानी में सड़न, ठीक है, सड़न रोकने वाले बैक्टीरिया क्या करते हैं, इनको पनपने से रोककर पानी सड़ने से बचाते हैं, ठीक है। तो बैक्टीरिया क्या करते हैं, यहाँ पे जो गंगा के पानी में बैक्टीरिया होते हैं वो कौन से वाले होते हैं, वह ऐसे वाले बैक्टीरिया होते हैं जो पानी को सड़ने नहीं देते हैं, ठीक है। अगला है, मन को निर्मल रखने के लिए क्या उपाय बताया गया, ठीक है। तो मन को निर्मल रखने के लिए क्या बताया गया है, मन को निर्मल रखने के लिए विचारों का प्रदूषण रोकना चाहिए, ठीक है। मन को निर्मल रखने के लिए क्या करना चाहिए, आपको जो विचारों का प्रदूषण है कि मतलब आपके अगर विचार खराब हो रहे हैं तो आपको उन्हें रोकना चाहिए। इसके लिए मन में सकारात्मक विचार प्रभावित होना चाहिए। इसके लिए मन में क्या होना चाहिए, आपके मन में जो है वह सकारात्मक विचार ही पैदा होने चाहिए, ठीक है। मन में नकारात्मक विचार आते ही उसे सकारात्मक विचारों द्वारा नष्ट कर देना चाहिए। और अगर आपके मन में नकारात्मक विचार आते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, आपको उस विचारों को सकारात्मक विचार लाकर नष्ट कर देना चाहिए। तो इस तरीके से हमने क्या करा, इस तरीके से हमारा अपठित जो गद्यांश है वो हमने पढ़ लिया है, ठीक है। तो अब जो है ये आपके लिए बहुत आसान हो गया है, मतलब देखो कि कितनी आसानी से हमने जो है इसको हल कर लिया है। इसके अलावा भी अगर कुछ भी आ जाता है तो आप जो है वो बड़ी आसानी से इसे हल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें समझ में आ गया है कि अब हमें जो है इसका उत्तर कैसे देना है। अब आप क्या करेंगे, एक दो गद्यांश और पद्य, एक दो जो गद्यांश है और अगर आप इसे रिपीट कर लेंगे तो क्या है ये आपके लिए और ज्यादा आसान हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप इसे पढ़िए, रीड कीजिए, रिपीट कीजिए, रिवाइज कीजिए। Thank you.